Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम घर पर राजस्थानी थाली बनाएंगे, जिसमें हम दाल, बाटी, चूरमा और उसके साथ सर्व होने वाली लाल चटनी बनाने वाले हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें दाल बनाने के लिए एक चौथाई कप मूंग की हरी दाल लेनी है, जो छिलके वाली दाल आती है वो यूज़ करनी है। फिर एक चौथाई कप तुअर दाल, दो चम्मच मूंग की पीली वाली दाल और तीन चम्मच चना दाल डालेंगे। फिर इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। फिर दो से तीन बार इसे वॉश कर ले और फिर इसमें पानी डालकर इसे आधा घंटा भिगा कर रखे। आधे घंटे के बाद जब दाल अच्छी तरह से भीग जाए, फिर इसे पानी के साथ ही कुकर में ले ले और फिर इसमें एक से डेढ़ कप या ज़रूरत अनुसार पानी डाल दे। फिर हल्दी, नमक और एक चम्मच तेल डालकर इसे मिक्स कर लेंगे और फिर कुकर का ढक्कन बंद करके पहले इसकी दो विसल करनी है और फिर इसे धीमी आंच पर पाँच मिनट के लिए पका लेना है। फिर बाटी का आटा लगाने के लिए तीन कप गेहूं का बारीक आटा लेना है और फिर इसमें आधे से पौने कप जितना गेहूं का जो दरदरा पिसा हुआ आटा आता है वो लेना है। अगर आपके पास दरदरा आटा नहीं है तो आप इसके बदले इतनी ही क्वांटिटी में सूजी भी ले सकते हैं। फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें और मोयन के लिए पाँच से छः चम्मच जितना गरम किया हुआ घी डालना है। आप चाहे तो घी के बदले तेल भी ले सकते हैं और घी और तेल मिक्स करके यूज़ करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। मोयन को इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो बाकी का जो थोड़ा घी बचा था वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसमें मोयन की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। तो मोयन को आप आटे में इस तरह से चेक करें। अगर ये आटा ड्राई लगता है तो आप फिर से इसमें घी या तेल ऐड कर सकते हैं। अभी इसमें बाकी का घी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस तरह से आटे को मिक्स करेंगे। तो अभी हम इस आटे में से चुरमू भी बनाने वाले हैं। तो इस तरह से थोड़ा आटा मिक्स करके मैं इसे साइड में रख देती हूँ, उसे बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो बाटी बनाने के लिए बाकी का जो आटा है उसमें हम बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। अगर आपको चूरमू नहीं बनाना है तो बाकी की चीज़ें जैसे कि कसूरी मेथी, अजवाइन, वो सारी चीज़ें आप पहले भी ऐड कर सकते हैं। तो अब हम इसमें थोड़ी अजवाइन और थोड़ा कसूरी मेथी का पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो इसमें सौंफ और चाहे तो साबुत धनिए को दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका मीडियम सॉफ्ट आटा लगा देना है। आटा ज़्यादा गीला ना हो जाए उस बात का आप खास ध्यान रखें। तो इस तरह से आटा लग जाए उसके बाद इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए रहने दे। जो दाल हमने बॉईल करने के लिए रखी थी उसे भी चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दाल अच्छी तरह से बॉईल हो गई है। तो इसे चम्मच से या फिर हैंड विस्क से इस तरह से थोड़ा मिक्स कर ले। फिर इसका तड़का लगाने के लिए तीन चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रखें।
तेल जब गर्म हो जाए, उसके बाद इसमें आधा चम्मच राई डाले। राई चटक जाए, उसके बाद इसमें थोड़ा जीरा डाले। फिर एक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और इसी के साथ एक मीडियम साइज़ का टमाटर कट करके डाल देंगे। फिर आधा चम्मच हल्दी डाले। फिर एक चम्मच या आप जैसा तीखा खाते हैं वैसे लाल मिर्च का पाउडर डाले। फिर आधा चम्मच धनिया जीरा पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसे मिक्स कर ले। नमक भी हमने पहले ऐड किया है तो उस हिसाब से नमक ऐड करना है। टमाटर डाले, उसके बाद तुरंत ही मसाले कर दे ताकि टमाटर में जो मॉइस्चर है उसकी वजह से मसाला अच्छी तरह से पक जाता है। तो मसाला मिक्स हो जाए, उसके बाद इसे हम एक मिनट के लिए पकाएँगे और इसी समय थोड़े मीठे नीम के पत्ते भी डाल देंगे। अगर आप प्याज लहसुन खाते हैं तो तड़के में प्याज और लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। फिर थोड़ा गरम मसाला डालें और इसे भी मिक्स कर ले। फिर एक चम्मच जितना पानी डालकर हमें इसे पका लेना है। तो आप देख सकते हैं, अब ये टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं और तड़के में तेल भी इस तरह से अलग होने लगा है। तो जब इस तरह से तड़का रेडी हो जाए, उसके बाद हमें इसे दाल में ऐड कर देना है और फिर इसे मिक्स कर ले। अभी ये दाल बहुत गाढ़ी है तो इसकी कंसिस्टेंसी सेट करने के लिए हमें इसमें गर्म पानी ऐड करना है। तो ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें गर्म पानी डालते जाए और इसे मिक्स करते जाए। गर्म पानी ऐड कर दे, उसके बाद दाल को पाँच मिनट के लिए उबालना है। पाँच मिनट के बाद इसमें थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दे और फिर इसका गैस बंद करके दाल को नीचे उतार लेंगे। जो बाटी का आटा हमने लगा कर रखा था, उसे हम थोड़ा मसल लेंगे और फिर इसमें से बाटी बनाएँगे। तो थोड़ा सा आटा लेकर हाथ में इस तरह से मसलना है। फिर इसे लोहे की तरह इस तरह से चपटा कर दे। फिर इस तरह से उसे पूरी जैसा फैला देना है और फिर से इसे फोल्ड कर देना है और इस तरह से गोल शेप की बाटी बनाकर रेडी कर देनी है। फिर इसके ऊपर चम्मच से या बटर नाइफ की मदद से निशान कर दे। तो इस तरह से सारी बाटी बनाकर रेडी कर देनी है। आप चाहे तो बाटी को ओवन में या फिर जो बाटी का कुकर आता है उसमें भी बना सकते हैं। अभी हम जो appe pan आता है उसी में ये बाटी बनाकर रेडी करेंगे। तो इसके लिए appe pan में पहले थोड़ा घी लगा देना है। अब जो बाटी हमने बनाकर रेडी की है वो इसमें रख देंगे और इसके ऊपर भी फिर से घी लगा देंगे। अब इसे ढककर धीमी आंच पर पकाना है। हर दो तीन मिनट के बाद बाटी को पलटते रहना है और थोड़ा थोड़ा घी डालते रहना है। और ये बाटी को पकने में अराउंड आधे घंटा जितना समय लग जाता है तो हर तीन चार मिनट के बाद आप बाटी को पलटाते रहे और थोड़ा थोड़ा घी या तेल डालते रहे। तो इस तरह से मैंने बाटी को 25 से 30 मिनट तक पका लिया है और आप देख सकते हैं बाटी बहुत ही अच्छी तरह से पक गई है। तो इसे हम नीचे उतार लेंगे।
अब चूरमू बनाने के लिए जो आटा हमने सबसे पहले अलग रखा था, उसे पहले हाथ से अलग कर दे। फिर ये आटा मिक्स हो, उतना ही पानी इसके ऊपर छिड़के और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले। तो इस आटे में से आप चाहे तो बाटी का शेप भी दे सकते हैं। फाइनली हम इसमें से चूरमू ही बनाने वाले हैं। तो अब मैं इसमें से छोटी छोटी टिक्की बनाकर रेडी कर देती हूँ और इसे फ्राई करने के लिए तेल भी गरम करने के लिए रख दे। तो जो टिक्की हमने बनाई है, उसे गरम तेल में फ्राई करेंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। जब बाटी एक साइड से पक जाए, उसके बाद इसे पलटा दे और इसे दोनों साइड से अच्छा क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है। बाटी को नीचे उतारकर फिर ये थोड़ी ठंडी हो जाए, तब इस तरह से उसका रफली चूरा कर ले ताकि ये जल्दी से ठंडी हो जाए। और जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए, उसके बाद इसे मिक्सर में लेकर इस तरह से उसे दरदरा पीस लेना है। और फिर इसमें थोड़े ड्राई फ्रूट भी डालने हैं। तो यहाँ पर मैंने काजू, बादाम और किशमिश लिए हैं। फिर इसमें तीन से चार चम्मच या फिर आप जैसा मीठा खाते हैं, उस हिसाब से पीसी हुई चीनी डालनी है। थोड़ा इलायची जायफल का पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसे मिक्स करने के लिए गरम घी डालना है। तो ज़रूरत के हिसाब से इसमें गरम घी डालें और मिक्स करते जाए। तो आप देख सकते हैं, अब ये घी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गया है तो इसे भी साइड में रख देते हैं। और अब दाल बाटी के साथ जो लाल चटनी सर्व की जाती है, वो बनाएँगे। तो यहाँ पर जो कश्मीरी सूखी लाल मिर्च आती है, वो लेनी है और उसे दो घंटा पानी में भिगा कर रखना है। तो इस तरह की सूखी कश्मीरी मिर्च आपको किसी भी किराना स्टोर पर मिल जाएगी। और अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो जो तीखी वाली सूखी मिर्च आती है, वो भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने 10 से 12 कश्मीरी मिर्च ली है। इसे पानी से निकालकर एक मिक्सर जार में ले लेना है। फिर एक मीडियम साइज़ का टमाटर डालें। अगर आप लहसुन खाते हैं तो चार से पाँच कली लहसुन डाल सकते हैं। फिर नमक, जीरा और थोड़ा धनिया जीरा पाउडर डालकर इसे पीस लेंगे। अब एक हैवी बॉटम की कढ़ाई में तीन से चार चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रखें। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए, उसके बाद इसमें थोड़ा जीरा डालें। अब गैस की आंच धीमी कर दे और जो चटनी हमने पीस के रखी है, वो इसमें डालेंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। तो चटनी को तड़के के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर ले और इसे धीमी आंच पर अराउंड चार से पाँच मिनट तक या फिर इसमें से इस तरह से तेल अलग होने लगे तब तक आपको पकाना है। ये चटनी को आप फ्रिज में अराउंड पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो अब जो दाल, बाटी और चूरमू हमने बनाया है, उसे एक सर्विंग प्लेट में ले लेंगे। फिर आप चाहे तो बाटी को गरम घी में डिप करके भी सर्व कर सकते हैं। अभी मैंने बाटी के ऊपर इस तरह से गरम घी ऐड किया है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से दाल, बाटी, चूरमू और चटनी बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में सभी को ये बहुत ही पसंद आएगी। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।